सूपरस्टाव शारु खान के लिए साल 2030 वाकी काफी जबरदस्त रहा और जिस तरीके से शारु खान की फिल्म पठान, जवान और डंकी फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई तो ऐसे में ये कहना बलकुल गलत नहीं होगा कि ये फिल्म दर्शकों को काफी पसंद आई और अब साल 2024 से दर्शकों की उमीदे और भी बढ़ गई है कि शारु खान की आखिरकार कौन सी फिल्में आएंगी जो कि साल 2024 और इसके बाद में भी हमें देखने को मिलेगी इस बीच साउथ के डारेक्टर एटली जिन्होंने जवान फिल्म का डारेक्शन किया था उन्होंने एक बड़ा खुलासा किया है जवान टू को लेकर उमीद है आपको ये खुलासा सुन कर बड़ा पसंद आएगा क्योंकि आपको बता देए कि जवान टू को लेकर जब सवाल के गए साउथ के डारेक्टर एटली से तो उन्होंने इसका बड़ा खुलासा करते हुए कहा कि मैं अभी स्क्रिप्ट लिख रहा हूँ स्क्रिप्ट कैसी होगी क्या होगा क्या ये जवान टू के लिए सही रहीगी क्या शारु खान ही इसमें होंगे इस बारे में अभी ना सोचते हुए वो बस स्क्रिप्ट पर काम कर रहे हैं जब उन से पूछा गया कि शारुखान के साथ काम करना कैसा रहता है क्या आप आगे भी काम करना चाते हैं तो उन्होंने बड़े गर्ब के साथ हां कहा और कहा कि मुझे शारुख के साथ काम करने में बहुत मज़ा आता है और मैं आगे भी उमीद करता हूँ कि हम साथ में काम करेंगे पिलाल आपको बता दें जो साउथ के डारेक्टर एटली है वो वीडी 18 यानि कि वरुन धवन की फिल्म को प्रड्यूस करते हुए अपनी पत्नी के साथ दिखाए दे रही है इतना ही नहीं जवान जो फिल्म को लेकर भी फान्स काफी एकसाइटेड हैं कि कब हमें इस फिल्म से बड़ा अपडेट मिले वल्कमन सेक्शन में अब आप अपनी राय बताईए और कर दीजिए चानल को सब्सक्राइब